Hello friend, welcome back to study wire YouTube channel. और ये अपना लेक्चर नंबर छठवां होगा जो कि environment का प्रैक्टिस सेट है। और इस प्रैक्टिस सेट में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन हम थर्टी डिस्कस करेंगे, जो कि एक पूरा का पूरा एक प्रैक्टिस सेट होगा। और इससे प्रैक्टिस सेट के जैसा ही आपको ट्रीट करना है, इसमें जितने भी क्वेश्चन बने आप उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और ये जो पूरा प्रैक्टिस सेट है वो पूरे पेपरों को, जैसे MPTET, REET, K V S, UPTET, HTET और झारखंड, छत्तीसगढ़, मतलब जितने भी राज्यों में टेट का एग्जाम होता है वहाँ environment आता ही आता है, तो उन सभी को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। मतलब इसमें जो टोटल थर्टी क्वेश्चन होंगे वो थ्री टू लेकर एट्थ तक की एन सी ई आर टी, जो कि साइंस, environment और भूगोल, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। ठीक है, तो आप इसे अंत तक देखें और सारे के सारे क्वेश्चन पेपर लगाएं। इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको नई सीखने को मिलेगी और इस आधार पर अगर आप पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन डेफिनेटली होगा और एक अच्छा खासा रिस्पॉन्स भी आपको पेपर में इसका मिलेगा। ठीक है, तो आइए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये हो जाएगा हमारे पास कि निम्न में से रबी की फसलें हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अपने को ऑप्शन दे रखा है कि गेहूं और धान, सेकंड ऑप्शन है गेहूं और मक्का, सेकंड थर्ड ऑप्शन यहाँ पर मक्का और धान, और फोर्थ ऑप्शन है चना और गेहूं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा राइट आंसर कि अगर हम रबी की फसल की बात करें तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो देखो जो धान है वो बरसात में बोई जाती है, चना ठंड में बोया जाता है, तो ये आंसर हो नहीं सकता था। गेहूं और मक्का, मक्का बरसात में बोया जाता है और ये ठंड में बोया जाता है, ये भी आंसर नहीं हो सकता। मक्का और धान ये दोनों के दोनों बरसात में बोए जाते हैं। और रबी की फसल का मतलब होता है जो कि अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है, मतलब ये जो समय चल रहा है अभी चल रहा है अक्टूबर, है ना, तो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और ये फरवरी मतलब मार्च अप्रैल में काटी जाती है, तो उसे कहते हैं रबी की फसल। इसके अंतर्गत मुख्यतः चना और गेहूँ आता है, बाकी और भी फसलें यहाँ पर आती है जैसे सरसों हुआ, राई हुआ, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेगी। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं कि पौधों को वायुमंडल का शुद्धिकरण कहा जाता है। ठीक है, जो पौधे होते हैं उन्हें वायुमंडल का शुद्धिकरण कहा जाता है क्योंकि इसमें होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, किस वजह से इसे शुद्धिकरण कहते हैं। ठीक है, वायुमंडल का शुद्धिकरण कहते हैं। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा श्वसन की क्रिया के कारण, सेकंड ऑप्शन है वाष्प उत्सर्जन की क्रिया के कारण, थर्ड ऑप्शन है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के कारण और फोर्थ हो जाएगा यह सभी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड है यहाँ पर राइट आंसर, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। हम इतना जानते हैं कि जब प्रका मतलब पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं तो सी ओ टू ग्रहण करते हैं। ठीक है, जो कि एक ग्लोबल वार्मिंग गैस है, और सी ओ टू पौधे ग्रहण करते हैं और ओ टू को क्या करते हैं, छोड़ते हैं, इनहेल करते हैं। तो इससे क्या होगा कि एक्सहेल करते हैं, सॉरी ओ टू मतलब छोड़ते हैं, तो इससे वायुमंडल में ऑक्सीजन और सी ओ टू की मात्रा एक नियंत्रित रहती है। तो इससे शुद्धिकरण मतलब सी ओ टू ले रहा है और ऑक्सीजन दे रहा है, तो इससे वायुमंडल का शुद्धिकरण हो रहा है। इसीलिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को सॉरी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को पौधों का वायुमंडल का शुद्धिकरण कहा जाता है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड हो जाएगा कि तरुण भारत संघ, ठीक है, याद रखिएगा तरुण भारत संघ के राजेंद्र सिंह को किस कार्य के लिए मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया, ठीक है। राजेंद्र सिंह डेफिनेटली आप लोगों ने इनका नाम सुना होगा और अगर आप राजस्थान से तो बिल्कुल ही आपने सुना होगा क्योंकि ये खुद ही राजस्थान से, ठीक है। तो तरुण भारत संघ के जो संस्थापक है या हम ये बोल सकते हैं राजेंद्र सिंह, उन्हें किस लिए या किस क्षेत्र में रेमन मैग्सेसे, ठीक है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया था। तो पहला ऑप्शन है जल संरक्षण के लिए, सेकंड ऑप्शन है सामुदायिक वानिकी, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा वनों के संरक्षण और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा सौर ऊर्जा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा राइट आंसर, जल संरक्षण के लिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया था। और राजेंद्र प्रसाद जी को क्या कहा जाता है, तो जल पुरुष भी कहा जाता है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ हो जाएगा कि कौन सी गैस, ठीक है, कौन सी गैस अधिकतम वायुमंडलीय तापमान वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। तो जो चार गैस आपको दे रखी है जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। तो इन चारों में से ऐसी कौन सी गैस है जो कि भूमंडलीय तापमान में वृद्धि के लिए उत्तरदायी है या मुख्यतः कारण है। वैसे तो ये चारों के चारों वायुमंडल का तापमान या गैस का तापमान बढ़ाती है, परंतु इसमें मुख्यतः है कौन सी, कार्बन डाइऑक्साइड CO2, जो कि सबसे अधिक उत्तरदायी है किसमें, भूतप भूमंडलीय तापमान वृद्धि करने में, इसीलिए ऑप्शन नंबर थर्ड होगा यहाँ पर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, यहाँ की घरेलू मवेशी तथा भेड़ किस हरित गृह गैस के उत्पादन के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। जो घर में मवेशी पाए जाते हैं जैसे भैंस, गाय, बैल, बकरियां, इस प्रकार की या भेड़, तो ये हरित गृह गैस मतलब ऐसी कौन सी गैस है ये जो उत्पादित करती है हरित गृह के लिए उत्तरदायी होती है। तो पहला ऑप्शन है ओजोन, सेकंड ऑप्शन है नाइट्रस ऑक्साइड, थर्ड ऑप्शन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन और फोर्थ ऑप्शन है मैथेन। तो ऑप्शन नंबर इसका फोर्थ होगा राइट आंसर, ठीक है। मैथेन जिसे हम कहते हैं सी एच फोर, फॉर्मूला क्या हो जाएगा सी एच फोर, जो मैथेन है मतलब जो भी मवेशी है आपने सुना होगा जुगाली करती है, ठीक है, जुगाली करते रहती है मतलब पूरा का पूरा जो भी घास देते हैं हम, भूसा देते हैं वो खा के और जुगाली करते रहती है। तो जुगाली के दौरान अगर आप ठंड के दिनों में देखोगे तो मुंह से उनके जो मुंह से एक भाप की तरह कुछ निकलता है, तो जो भाप होती है वो मैथेन होती है और जो कि ग्रीन हाउस गैस या फिर हरितगृह प्रभाव में तापमान बढ़ाने के लिए एक मुख्यतः उत्तरदायी होती है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा यहाँ पर राइट आंसर, आपको फॉर्मूला भी याद रखना है, ठीक है। और ये सी एच फोर दलदली जमीन से भी निकलती है और धान के खेत जब धान की कटाई हो जाती है तो वहाँ से भी निकलती है, तो ये सारी चीज़ें भी आप याद रखोगे। और जो गोबर गैस होती है उसका मुख्य घटक होता है कौन, मैथेन, वो भी कितना परसेंट, तो सिक्सटी फाइव परसेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छठवां यहाँ पर हो जाएगा कि वनों को काटने के कारण परिणाम, वनों के काटने के कारण परिणाम है, ठीक है, जो हम वनों का रेगुलर दोहन हो रहा है अभी, तो उनके क्या-क्या परिणाम है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा वन्य प्राणियों के प्राकृतिक आवास का विनाश, ठीक है, वन्य प्राणियों के प्राकृतिक आवास का विनाश, बिल्कुल वन कट रहे हैं तो जो प्राकृतिक विनाश मिला हुआ है, सॉरी प्राकृतिक आवास मिला हुआ है कौन को, वन्य प्राणियों को, तो उनका विनाश हो रहा है, तो पहला तो बिल्कुल सही है। सेकंड ऑप्शन यहाँ दिया है कि जल चक्र का अभाव, तो जो जल चक्र होना चाहिए कि एक निश्चित समय वाष्पन हो, बारिश हो और ये सारी चीज़ें जो चल रही है तो उसका भी, उस पर भी प्रभाव पड़ रहा है, तो सेकंड भी सही है। मृदा अपरदन, जैसे जैसे वनों की कटाई हो रही है तो हम ये बोल सकते हैं कि जो वन की जड़ें होती है, मतलब पेड़ों की जो जड़ें होती है वो मिट्टी को पकड़े रखती है, पर जब पेड़ नहीं रहेंगे तो मिट्टी को पकड़े नहीं रखेंगे, और जब बारिश होती है तो मिट्टी बह जाएगी, मतलब मिट्टी का भी अपरदन होगा, तो थर्ड भी बिल्कुल सही है, मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा यहाँ राइट आंसर। पहला, दूसरा और तीसरा कौन सा सही है पूछा है, ठीक है, तो तीनों के तीनों सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा यहाँ पर राइट आंसर, ठीक है। और आप सभी लोगों के भी आंसर ये बिल्कुल सही आ रहे होंगे, ठीक है। एक चीज़ और मैं बता दूं कि जो लोग अगर मैथ्स अच्छा करना चाह रहे हैं, आपके आसपास आपके भाई बहन छोटे बड़े जो भी अगर टीचिंग फील्ड को छोड़कर अदर कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उनका मैथ्स वीक है, तो अपना एक और चैनल है, ठीक है, इसी नाम से study wire, परंतु साथ में एक मैथ्स लगा होता है, ठीक है, उसमें साथ में क्या लगा है मैथ्स, study wire maths के नाम से, तो आप उसे सर्च कर लीजिएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिएगा। तो इससे क्या होगा, एक अच्छी खासी हेल्प हो जाएगी और जिनका मैथ्स कमजोर है तो आप मैथ्स में अच्छी खासी कमांड बना सकते हैं, ठीक है। आपको पूरी देखिए नाम यही रहेगा study wire जो यहाँ पर लिखा हुआ है, और साथ में क्या रहेगा, मैथ्स भी रहेगा। देखो अगला क्वेश्चन है सातवां कि नदी मुहानों के लक्षण है, ठीक है। जो नदी मुहाना होता है, कहने का मतलब कि जहाँ पर नदी समुद्र में मिलती है उस कंडीशन को, या हम ये बोल सकते हैं कि ये पूरा का पूरा समुद्र हो गया और यहाँ से ये नदी आके इसमें मिल रही है, तो इस कंडीशन को कहा जाता है जहाँ पर नदी मिल रही है समुद्र में उसे नदी मुहाना। और नदी मुहाने के लक्षण हैं तो पहला ऑप्शन हो जाएगा ताज़ा एवं खारा जल, ये बिल्कुल होता है, ताज़ा और खारा जल वहाँ दोनों चीज़ें होती है। समुद्र जैव विविधता भी अधिकतम पाई जाती है, मतलब जहाँ पर भी समुद्री नदी मुहाना होता है वहाँ पर समुद्री जैव विविधता अधिक पाई जाती है, वहाँ पर एक साफ जल जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि ऐसे बहुत सारे मछलियाँ या फिर जल में रहने वाले जीव जंतु उस ताज़े जल में आ जा सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। थर्ड ऑप्शन है ताप अधिक उत्पादकता, ठीक है, तो थर्ड भी यहाँ पर सही होगा, मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ राइट आंसर की नदी मुहाने के लक्षण है तो उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठवां देखते हैं कि खाद्य श्रृंखला द्वारा घातक रसायनों के निर, की निरंतर बढ़ती मात्रा कहलाती है, ठीक है, मतलब खाद्य श्रृंखला द्वारा घातक रसायनों की, जो घातक रसायन है जो कि हानिकारक है, की निरंतर बढ़ती मात्रा कहलाती है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा पारिस्थितिकी संतुलन, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा जैव सांद्रण, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा खाद्य स्तर और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा जैव अपघटन, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा राइट आंसर, जैव सांद्रण कहलाती है। क्या तो खाद्य श्रृंखला द्वारा घातक रसायनों की निरंतर बढ़ती मात्रा क्या कहलाती है, तो जैव सांद्रण कहलाती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा यहाँ राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनवा हो जाएगा कि केदारनाथ अभ्यारण्य निम्न में से जाना जाता है, ठीक है। तो आपने इसका नाम सुना होगा केदारनाथ, बद्रीनाथ, ठीक है, एक मूवी भी आई थी वैसे तो बद्रीनाथ। तो केदारनाथ अभ्यारण्य निम्न में से जाना जाता है, किस लिए जाना जाता है? तो पहला ऑप्शन यहाँ दे रखा है कि बाघों के लिए, सेकंड ऑप्शन है हाथियों के लिए, थर्ड ऑप्शन है पक्षियों के लिए और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा कस्तूरी मृग के लिए, ठीक है। तो जो केदारनाथ अभ्यारण्य है वो कस्तूरी मृग के लिए या कस्तूरी मृग वहाँ पाए जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा राइट आंसर, ठीक है। केदारनाथ अभ्यारण्य जो कस्तूरी मृग के लिए या कस्तूरी मृग वहाँ पाए जाते हैं उसके लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन हो जाएगा दसवां कि किस मृदा में जल धारण करने की क्षमता अधिकतम होती है। मतलब यहाँ पर चार मृदा आपको दे रखी है, कौन सी? दोमट, बालुई, चिकनी और बारीक, ठीक है। तो किस मृदा में जल संरक्षण क्षमता, जल धारण करने की क्षमता अधिकतम होती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा यहाँ पर राइट आंसर की जो चिकनी मिट्टी होती है उसमें जल धारण करने की क्षमता अधिकतम होती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा हो जाएगा कि भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, ठीक है। जो भारत है अपना इंडिया, इसमें हरित क्रांति के जनक किसे कहा जाता है, ये आपसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो पहला ऑप्शन दे रखा है हमें कि प्रोफेसर बीरबल साहनी को, सेकंड ऑप्शन है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को, थर्ड ऑप्शन है professor M O P Iyengar को, थर्ड ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा प्रोफेसर वी कुरियन को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड है यहाँ पर राइट आंसर कि डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है क्या, हरित क्रांति का जनक। और जो आई थी कब, उन्नीस सौ छियासठ, छियासठ सड़सठ में आई थी, ठीक है। और किनका कार्यकाल था, तो छियासठ से वैसे इंदिरा गांधी का शासनकाल स्टार्ट हो गया था, परंतु इनसे पहले शासन था लाल बहादुर शास्त्री का, ठीक है। तो उनके समय हरित क्रांति आई थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारहवां हो जाएगा कि बर्फ पर अंडे देने वाला पक्षी कौन सा है, ठीक है। तो जो चार पक्षी आपको यहाँ दिए हुए हैं, ठीक है, Archaean, sorry Arctic tern, second option है यहाँ पर हमिंग बर्ड, थर्ड ऑप्शन है एल बेट्रॉस और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा पेंगुइन, ठीक है। तो बर्फ पर अंडे देने वाले पक्षी को क्या कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा राइट आंसर है, पेंगुइन कहा जाता है बर्फ पर अंडे देने वाले पक्षी को। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरहवा यहाँ पर हो जाएगा कि आर्कटिक मरुस्थल किसका दूसरा नाम है, ठीक है। जो आर्कटिक मरुस्थल है वह किसका दूसरा नाम है, तो पहला ऑप्शन है टुंड्रा, सेकंड ऑप्शन है सवाना, थर्ड ऑप्शन है टैगा और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा स्टेबिज, ठीक है। तो जो क्वेश्चन नंबर तेरहवा है इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा राइट आंसर कि टुंड्रा वन जो है उसे आर्कटिक मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है। अगला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौदहवा, ठीक है, फोर्टीन नंबर का कि मीजोजोइक युग निम्न प्राणियों का युग माना जाता है, ठीक है। जो मीजोजोइक युग है वो निम्न प्राणियों का युग माना जाता है। तो पहला ऑप्शन है उभयचर जीवों का, सेकंड ऑप्शन है सरीसृप जीवों का, थर्ड ऑप्शन है पक्षियों का और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा स्तनधारियों का। तो जो मीजोजोइक जो मेसोजोइक युग है वह सरीसृप जीवों का युग माना जाता है, मतलब ऑप्शन नंबर सेकंड है यहाँ पर राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 हो जाएगा कि चेरनोबिल दुर्घटना किससे संबंधित है, और ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि अधिकतर पूछा जाता है। तो चेरनोबिल दुर्घटना किससे संबंधित है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा भूस्खलन से, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा भूकंप से, थर्ड ऑप्शन है नाभिकीय दुर्घटना और फोर्थ ऑप्शन है यहाँ अम्लीय वर्षा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा राइट आंसर कि नाभिकीय दुर्घटना हुई थी कब, तो 26 अप्रैल 1986। ठीक है, 26 अप्रैल याद रखिएगा डेट, 26 अप्रैल 1986 को हुई थी और कहाँ पर हुई थी, तो ये रूस में। ठीक है, कौन सी, चेरनोबिल दुर्घटना जो कि नाभिकीय घटना है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड है यहाँ पर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 16 कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद, ठीक है, भारतीय संविधान की बात हो रही है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, कि कौन सा अनुच्छेद पर्यावरण संरक्षण को प्रत्येक नागरिक के मौलिक कर्तव्य के रूप में पहचाना जाता है। ठीक है, तो मौलिक कर्तव्य की बात कर रहा है यहाँ। ठीक है, तो मौलिक कर्तव्य पहले तो ये बता दो लिए कहाँ से, अगर आपको पता हो तो। ठीक है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना कि मौलिक कर्तव्य हमने कहाँ से लिए हैं। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर है कि अनुच्छेद नंबर 42, ऑप्शन नंबर सेकंड है अनुच्छेद नंबर 48 ए, थर्ड ऑप्शन है अनुच्छेद नंबर 51 ए और फोर्थ ऑप्शन है अनुच्छेद 20। ठीक है, तो जो मौलिक कर्तव्य है वो ऑप्शन नंबर थर्ड है, मतलब 51 ए में रखा गया है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा यहाँ पर राइट आंसर। ठीक है, और टोटल कितने मौलिक कर्तव्य अपने, तो 11। पहले कितने थे, तो 10 थे इनिशियल प्रोसेस पे, मतलब जब 1976 में इक्यावन ए जोड़ा गया। ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है, बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत 10 मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे और 2002 में, ठीक है, ये सारी डेटें याद रखना, 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन के तहत हमने एक मौलिक कर्तव्य और जोड़ दिया और हाल ही में आज के दिनों में टोटल मौलिक कर्तव्य कितने हैं, 11, और लिए कहाँ से गए हैं, तो ये लिए गए हैं रूस से। ठीक है, और एक मौलिक अधिकार होता है तो वो हमने यूएसए से लिए हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रहवां हो जाएगा कि वन संरक्षण अधिनियम के अनुसार किस की खेती गैर वन्य गतिविधि है। ठीक है, मतलब यहाँ पर दे रखा है कि वन संरक्षण अधिनियम के अनुसार किसकी खेती गैर वन्य, वन, गैर वन्य गतिविधि है। पहला ऑप्शन है चाय, सेकंड ऑप्शन है रबर, थर्ड ऑप्शन है सहतूत और फोर्थ ऑप्शन है यह सभी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ही है यहाँ राइट आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अठारहवां देखते हैं कि वायुमंडल का कौन सा भाग प्रकाश की पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी की सतह पर आने से रोकता है। मतलब हम वायुमंडल के हमने अलग-अलग परतें पढ़ रखी है। ठीक है, जैसे हमने पढ़ रखा है troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, exosphere, है ना, क्षोभ मंडल, सम, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी और मैं मैक्सिमम लेक्चर में डिस्कस करते रहता हूँ। तो ऐसा कौन सा मंडल है या ऐसी कौन सी, सॉरी, वायुमंडल का कौन सा भाग जो प्रकाश की पराबैंगनी किरणें मतलब जिसे हम यूवी किरणें भी कहते हैं, को पृथ्वी की सतह पर आने से रोकता है। तो पहला ऑप्शन है समताप मंडल, सेकंड ऑप्शन है क्षोभ मंडल, थर्ड ऑप्शन है मध्य मंडल और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा आयन मंडल। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा राइट आंसर। जो समताप मंडल है, इसी समताप मंडल में एक परत पाई जाती है जिसे हम बोलते हैं ओजोन परत ओ थ्री की, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसीलिए आंसर है क्योंकि समताप मंडल के अंतर्गत आती है क्या, ओजोन मंडल। अगर ओजोन मंडल या ओजोन परत आंसर होता तो ओजोन परत होता, पर ओजोन परत नहीं है तो ओजोन आती किसके अंतर्गत है, तो समताप मंडल के लिए के अंतर्गत आती है, इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा यहाँ राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां हो जाएगा कि भूतापीय ऊर्जा किस प्रकार का संसाधन है, ठीक है। तो भूतापीय ऊर्जा है जो भूमि से निकलती है वह किस प्रकार का संसाधन है। तो पहला ऑप्शन है पारंपरिक नवीनीकृत, सेकंड ऑप्शन है अपारंपरिक अनवीनीकृत, थर्ड ऑप्शन है अपारंपरिक और नवीनीकृत और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा पारंपरिक और अनवीनीकृत, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड है यहाँ राइट आंसर, अपारंपरिक, ठीक है। मतलब जो भूतापीय ऊर्जा है वो अपारंपरिक है, मतलब हम परंपरा के अनुसार उसे निकाल नहीं रहे, उसका यूज़ नहीं कर रहे, और नवीनीकृत का कहने का मतलब कि उसे बार बार यूज़ किया जा सकता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर थर्ड है यहाँ right answer. Question number twenty हो जाएगा कि जल चक्र को नियंत्रित करता है, ठीक है। जो जल चक्र है उसे नियंत्रित करता है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा घास स्थल, सेकंड ऑप्शन है वन, थर्ड ऑप्शन है प्लवक और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा उपरिरोही, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड है यहाँ पर राइट आंसर वन। तो जल चक्र नियंत्रित करता है किस, जल चक्र नियंत्रित करता है कौन, वन नियंत्रित करता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन यहाँ पर हो जाएगा कि खाद्य प्रकाश तथा संसाधन के लिए अधिक संघर्ष होता है, ठीक है। मतलब देखो बहुत अच्छे से इस क्वेश्चन को पढ़ना है क्योंकि रियल एनवायरनमेंट अब स्टार्ट होता है, मतलब ये सारी चीज़ें एनवायरनमेंट के अंतर्गत तो थी, परंतु जो स्पेशली जिन क्वेश्चनों में बच्चे फंसते हैं वो यही है। तो खाद्य प्रकाश एवं संसाधन के लिए अधिक संघर्ष होता है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा नज़दीकी संबंधित जातियों के मध्य जो एक ही स्थान में उग रही है। सेकंड ऑप्शन है यहाँ नज़दीकी संबंधित जातियों के मध्य जो विभिन्न स्थानों में उग रही है, और थर्ड ऑप्शन है यहाँ दूर से संबंधित जातियों के मध्य जो एक ही स्थान पर उग रही है, और फोर्थ ऑप्शन है यहाँ दूर संबंधित जातियों के मध्य जो विभिन्न स्थानों में उग रही है। सबसे पहले तो देखो यहाँ पर हो क्या रहा है, ठीक है। मतलब पेड़ पौधों की बात की जा रही है, सिक्स क्लास का क्वेश्चन है ये कि जब जंगल में एक ही जगह बहुत प्रकार की वनस्पतियाँ उगती है तो जो पेड़ ऊपर होते हैं उनमें तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, परंतु जो नीचे उगते हैं इनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है, उसकी यहाँ बात कर रहा है। तो खाद्य प्रकाश तथा संसाधन के लिए अधिक संघर्ष होता है किसमें, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है राइट आंसर, नज़दीकी संबंधित जातियों के मध्य जो एक ही स्थान पर उग रही होती है, मतलब एक ही स्थान पर बहुत अधिक, ठीक है, संबंधित जो जातियाँ होती है, एक ही स्थान पर अगर अधिक पौधे उग जाएंगे जो एक बड़े और एक छोटी रहेंगे, मतलब किसमें एक के लंबे होने की प्रवृत्ति होगी और एक के कम की, तो इसमें क्या होगा, प्रतिस्पर्धा ज़्यादा होगी यहाँ पर कि इस नीचे वाले को प्रकाश नियमित नहीं मिल पाएगा, तो यहाँ पर एक ही क्या होगा, इससे अधिक संघर्ष करना पड़ेगा, ठीक है। सिक्स क्लास की आप एनसीईआरटी पढ़ लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर बाईसवां कि सभी बच्चों को पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण तथा सीखने के लिए प्रत्येक शिक्षण कक्षा की आवश्यकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सभी बच्चों को पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण तथा सीखने के लिए प्रत्येक शिक्षण कक्षा में आवश्यकताएं हैं। क्या-क्या आवश्यकताएं कक्षा में होना चाहिए? तो पहला ऑप्शन है संज्ञानात्मक, आयु उपयुक्त पाठ्यक्रम, थर्ड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन है अनुकूल तथा धमकी रहित परिवेश, ठीक है, मतलब एक अनुकूल जो बच्चे को अनुकूल हो वैसा परिवेश, और धमकी रहित मतलब जहाँ धमकी ना दी जाए। थर्ड ऑप्शन है स्कूल आधारित आकलन तथा व्याख्या प्रस्तुत करना। और पहला ऑप्शन क्या था हमारे पास, संज्ञानात्मक और आयु उपयुक्त पाठ्यक्रम, जिस प्रकार की आयु उसी प्रकार का पाठ्यक्रम हो, मतलब पहला, दूसरा और तीसरा सही है, इसीलिए उपयुक्त सभी हो जाएगा राइट आंसर की। अगर किसी स्कूल में पर्यावरण अध्ययन चल रहा है या हम, हमें उसे सिखाना है तो क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, तो ये तीनों की तीनों चीज़ें वहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईसवा हो जाएगा कि पर्यावरण अध्ययन के सीखने के मुख्य परीक्षण संकेतांक है, ठीक है। तो पर्यावरण अध्ययन के सीखने के मुख्य परीक्षण संकेतांक है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा पर्यवेक्षण तथा रिपोर्टिंग, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा अभिव्यक्ति, व्याख्या और वर्गीकरण, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा पूछताछ, विश्लेषण और प्रयोग, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा क्या है हमसे कि पर्यावरण अध्ययन के सीखने में मुख्य परीक्षा संकेतांक क्या है, ठीक है। तो हमको देखो पहला जो ऑप्शन दे रखा है कि पर्यवेक्षक, ठीक है, और रिपोर्टिंग, ये भी बिल्कुल सही है। अभिव्यक्ति, व्याख्यान और वर्गीकरण, ये भी सही है। पूछताछ, विश्लेषण और प्रयोग, ये भी सही है, मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा यहाँ पर राइट आंसर यह सभी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा question number twenty four. Question number twenty four की प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तक में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर स्पेशली फोकस करना है कि कौन सी, जब हम इन्वायरमेंट पढ़ा रहे हैं प्राथमिक स्तर पर तो इनमें से कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए। तो पहला ऑप्शन है कि यह प्राकृतिक और समाज सांस्कृतिक परिवेश को एकीकृत तरीके से प्रस्तुत करती है, ठीक है। जो मतलब इन्वायरमेंट है वह सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश और प्राकृतिक परिवेश को एकीकृत रूप से प्रस्तुत करती है, तो पहला तो बिल्कुल सही है। सेकंड ऑप्शन है यह शिक्षार्थियों को वैविध्यपूर्ण पृष्ठभूमि की जरूरतों को पूरा करती है, तो ये भी बिल्कुल सही है। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा कि यह वास्तविक कहानियों और घटनाओं को शामिल करती है, तो ये भी सही है। और फोर्थ ऑप्शन है यह परिभाषाओं और अमूर्त धारणाओं को व्याख्या करने पर ध्यान केंद्रित करती है, तो बिल्कुल गलत है। परिभाषाओं को रटने पर ध्यान नहीं दिया जाता और अमूर्त अवधारणा, जबकि हम जब इन्वायरमेंट पढ़ाते हैं तो पूरी मूर्त धारणाओं को पढ़ाते हैं, मतलब जो हमारे आसपास के परिवेश को देखते हैं उसी को पढ़ाया जाता है, तो वो मूर्त धारणाएं होती है ना कि अमूर्त धारणाएं, ठीक है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ गलत होगा और यही आंसर है, मतलब उसने जो नहीं है वो पूछा, इसीलिए ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा right answer. Question number twenty five हो जाएगा कि पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण हेतु निम्न में से कौन सा उद्देश्य आवश्यक नहीं है, ठीक है। तो पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण हेतु निम्न में से कौन सा उद्देश्य आवश्यक नहीं है, तो यहाँ पर फिर से वही फोकस करना है कि आवश्यक नहीं है वो पूछा है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा भौतिक और सामाजिक पर्यावरण, ठीक है, भौतिक और सामाजिक पर्यावरण के प्रति संवेदनशीलता विकास करना। सेकंड ऑप्शन है विज्ञान के आधारभूत प्रत्ययों और सिद्धांतों को रटकर याद करना। तो यार ये आंसर होगा सेकंड। जहाँ पर भी रटने की बारी होती है तो कभी भी स्कूल में किसी चीज़ को रटने पर जोर नहीं दिया जाता है, या तो वो विज्ञान हो या इन्वायरमेंट हो या गणित हो, कोई भी सब्जेक्ट रटने पर जोर नहीं दिया जाता। और यहाँ पर यह पूछा है कि क्या चीज़ें, क्या उद्देश्य आवश्यक नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड ही होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन छब्बीसवां कि पेड़ों की कटाई घटती है, सॉरी पेड़ों की कटाई घटती है वर्षा। वैसे ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा इसमें करेक्शन कर लो, है ना, सुन लेना, मतलब कि पेड़ों की कटाई से घटती है, तो पेड़ों की कटाई से क्या घटती है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा वर्षा, सेकंड ऑप्शन है मृदा अपरदन, थर्ड ऑप्शन है यहाँ भूसंकलन और फोर्थ है सभी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा राइट आंसर कि पेड़ों की कटाई से घटती है तो क्या घटती है, तो वर्षा। जब पेड़ों की कटाई की जाती है तो वर्षा घटती है, जबकि मृदा अपरदन और भूसंकलन बढ़ता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईसवां हो जाएगा कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन से मानव समुदाय सीखने सिखाने का एक महत्वपूर्ण संसाधन है क्योंकि, ठीक है, तो हम जब प्राथमिक स्तर मतलब पहली से लेकर पांचवीं तक की बात कर रहे हैं, वहाँ पर पर्यावरण अध्ययन सामुदायिक जो पर्यावरण अध्ययन है मानव समुदाय मतलब जो हमारे आसपास हमारे बड़े बुजुर्ग हैं, मानव समुदाय सीखने सिखाने का एक महत्वपूर्ण संसाधन है, ठीक है, किनको, हमारे आसपास के परिवेश को, क्यों है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा ये वास्तविक रिश्तों में सीखने के अवसर उपलब्ध कराता है। सेकंड ऑप्शन है यह आसानी से उपलब्ध होने वाला संसाधन है। थर्ड ऑप्शन है इनमें समझदार और बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं और फोर्थ ऑप्शन है उपयुक्त सभी अवसर प्रदान करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सत्ताईसवें का ऑप्शन नंबर फोर्थ ही होगा राइट आंसर कि हमारे आसपास जितने भी जो समुदाय में मानव हैं, ठीक है, जो हमारे बड़े बुजुर्ग हो जाएंगे, हमारे मम्मी पापा हो जाएंगे, हमारे दादा दादी नाना नानी, तो ये सारी ये सभी लोग, ठीक है। एक तो देखो समझदार और बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं वो लोग। सेकंड ऑप्शन है ये आसानी से उपलब्ध होने वाला संसाधन है, मतलब बच्चों को बचपन से ही उपलब्ध हो जाते हैं, और पहला भी बिल्कुल सही होगा, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ही है यहाँ राइट आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवां हो जाएगा कि भागीरथी नदी का उद्गम स्थल है, ठीक है। तो भागीरथी का उद्गम, भागीरथी नदी का उद्गम स्थल है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा पिंडारी ग्लेशियर, सेकंड ऑप्शन है सतोपंथ ग्लेशियर और थर्ड ऑप्शन हो जाएगा चोरा बारी झील और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा गंगोत्री ग्लेशियर, ठीक है। तो जो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवें का ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा राइट आंसर, गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती कौन सी, भागीरथी नदी, और आगे चलकर देवप्रयाग के बाद उसे गंगा नदी के नाम से जाना जाता है।
क्वेश्चन नंबर उनतीसवां हो जाएगा कि मिनी माता रोग प्रदूषण जनित रोग है जो परिणाम है, ठीक है। जो मिनी माता आपने सुना होगा, छोटी माता जिसे कहा जाता है, ठीक है, गांव में इसे शायद छोटी माता के नाम से ही अधिकतर जाना जाता है। तो मिनी माता रोग प्रदूषण जनित रोग है, ये तो कन्फर्म है कि ये जल प्रदूषण के कारण होता है, पर जो परिणाम है तो पहला ऑप्शन हो जाएगा समुद्र के समुद्र बिखरे तेल तेल का, सेकंड ऑप्शन है वायुमंडल में आर्सेनिक जमा होने का, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा औद्योगिक पारा व्यय को पानी में छोड़ देने पर, और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा मनुष्य के कार्बनिक व्यय को पानी में छोड़ने पर, ठीक है। तो उनतीसवें का ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा राइट आंसर कि औद्योगिक पारा, जो उद्योग से निकलने वाला जो पारा है उसके पानी को छोड़ देने पर क्या हो जाता है कि जल प्रदूषित हो जाता है और जिससे मिनी माता रोग होता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड है यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर तीसवा यहाँ पर दे रखा है हमें कि सूची, एक मिनट, हाँ क्वेश्चन नंबर तीसवा यहाँ हो जाएगा कि सूची फर्स्ट और सूची को सेकंड को सम्मिलित कीजिए, और ये इसे तो याद ही कर लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम, ठीक है, हम पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम की बात करें तो ये कब आया था, तो उन्नीस सौ छियासी में आया था, ठीक है, ये आपको याद होगा। वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम कब आया था, तो उन्नीस सौ बहत्तर में आया था, तो ये भी हमें याद होगा। वन्य सुरक्षा अधिनियम, तो वन्य सुरक्षा अधिनियम कब आया था, तो उन्नीस सौ अस्सी में आया था। और जल प्रदूषण नियंत्रक अधिनियम कब आया था, तो उन्नीस सौ चौहत्तर में आया था, ठीक है। तो पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम कब आया है, छियासी में। वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम आया है बहत्तर में। वन सुरक्षा अधिनियम आया है कब, तो उन्नीस सौ अस्सी में। और जल प्रदूषण नियंत्रक एवं अधिनियम कब आया, तो उन्नीस सौ चौहत्तर में। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ मैच कर रहा है, ठीक है, एक बार और देख लो, ऑप्शन नंबर फोर्थ मैच करेगा। तो इस लेक्चर में इतना ही, अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी। लेक्चर अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दो, शेयर कर दो, और चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आ रहा है तो चैनल सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।